हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, सब कुछ अच्छा चल रहा होगा। तो प्यारे बच्चों, class10 की NCERT मैथमेटिक्स में आज आपका एक नया अध्याय होगा जिसका नाम है समांतर श्रेणी। समांतर श्रेणी यानी इंग्लिश में इसे बोलते हैं अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन। वैसे तो पैरेलल सीरीज कहा जा सकता है समांतर श्रेणी को ना, आ, लेकिन इसकी इंग्लिश उसके हिंदी से बिल्कुल अलग है, लेकिन आपको समझ के चलना है बस, ठीक है। स्क्रीन पर पीछे आपको एक सीढ़ी दिख रही होगी छत पे चढ़ने वाली, दिख रही है। इसमें भी समांतर श्रेणी है। कैसे है वो मैं बताऊंगा, पहले फिगर देख लो बस। आपको रेल की पटरी दिख गई बगल में, देखो पटरी पे चलने लगे हैं, हाँ, मुसाफिरों वाली रेल सीधा दिख रही एकदम, बोलो दिख रही कि नहीं? एकदम सीधा, मतलब कहीं तुम्हें पटरी दोनों एक दूसरे पे ऐसे सटती हुई नहीं दिखेगी, हर जगह ऐसे ही दिखेगी ना। यानी पटरियों के बीच का जो स्थान है हर जगह क्या होता है, बराबर होता है। उसी तरह से अगर जो ये सीढ़ी है, इनके बीच में जो डंडे लगे हैं, ऐसे ऐसे बांस लगा है, जो ऐसे डंडे लगे हैं, उनके देखो बीच की दूरी हर जगह बराबर है। इसे क्या बोलते हैं? यही समांतर श्रेणी होती है। लेकिन कैसे किताब में कैसे पढ़ेंगे उसके लिए पूरा एंड तक इस क्लास को देखना, बीच में स्किप करके बिल्कुल नहीं जाना, पूरा एंड तक देखना। चलिए दिखाते हैं आपको। हमारे पीछे कुछ एग्जाम्पल दिख रहे होंगे, आप उन्हें ज़रा ध्यान से देखो। आ, कुछ समझ में नहीं आएगा बिल्कुल टेंशन मत लेना, पहले देखो, सिर्फ देखो। देखो यहाँ पे क्या है, वन टू थ्री फोर गिनती है ना। यहाँ से कुछ आपको समझ में आया नहीं, आप कहोगे तो गिनती लिखे हो। अच्छा दूसरा देखो, पाँच सात नौ ग्यारह। अगर मैं आपसे बोलूं कि भैया ये बताओ इस पे क्या होगा अगला, ग्यारह के बाद उसके बाद क्या होगा, तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ जाओगे और कर लोगे। सेम वैसे जैसे अगर मैं बोलूं कि जो सीढ़ी दिख रही स्क्रीन पर, अगर इसमें एक डंडा और लगाना हो आगे तो कितना दूरी पे लगाएंगे वो तुम समझ जाओगे ना, क्योंकि बराबर बराबर दूरी पर पूरी सीढ़ी में डंडा लगा है, तो उसके आधार पे तुम अगला डंडा भी डिसाइड कर सकते हो कि सीढ़ी में कहाँ होगा, है ना। तो उसी आधार पर प्यारे बच्चों, ये जो सीरीज आपको स्क्रीन में दिख रही है, इसमें भी हम ये कह सकते हैं कि इस पे क्या नंबर होगा सभी बता लेंगे, इस पे क्या होगा वो भी आप बता लोगे। वैसे अगर इसको देखो, इन तीन नंबरों को देख के आपसे मैं पूछूं यहाँ पे क्या होगा तो आप बता लोगे, यहाँ पे क्या होगा बता लोगे। देखो कैसे, जो नहीं बता पाएंगे वो ध्यान दें, समझो।
भैया ये तो गिनती है, ये सबको पता है, यहाँ पर पाँच आ जाएगा, यहाँ पर छः आ जाएगा, लेकिन ये पाँच छः गिनती भी एक सीरीज में है, इस वजह से आ रही है। वो कैसे है पता है आपको? देखो एक है, एक में हमने क्या किया, एक जोड़ा है तब दो आया है। अब दो में हमने क्या किया, फिर एक जोड़ा है तब तीन आया है। उसी तरह से हमने तीन में एक जोड़ा है तब चार आया है। तो ऐसे ऐसे हम एक जोड़ करके अगली संख्या इसमें पाएंगे, यानी यहाँ पर हम कह सकते हैं इनका जो कॉमन डिफरेंस है जिसे डी बोलते हैं वन होगा। ये क्या है इसके बारे में अभी गहराई से बताएंगे, पहले क्लास को पूरा देखिए, जाना नहीं। चलो दूसरे में देखो यहाँ पर क्या आएगा, हम कैसे जानेंगे, पहले हम इसका मूल मंत्र निकालते हैं, इसका निचोड़ समझिए। देखिए प्यारे बच्चों ये पाँच है ना, ये सात आया कैसे भैया, पाँच में दो जोड़ दो सात आ जाएगा ना बाबू। अगर सात आ गया है तो सात के बाद क्या लाना है, मतलब आया नौ। आप इनकी पड़ताल करो नौ कैसे आया होगा, जब सात में दो जोड़ा गया तो नौ आया ना, अब नौ में दो जोड़ा गया तो ग्यारह आया है। यहाँ से हमें यह मिल रहा है भैया कि हर जगह दो जोड़ने पर अगला मिल रहा है, फिर दो जोड़ा फिर अगला मिला, फिर दो जोड़ा फिर अगला मिला, यानी तीन बार अगर मिल गया, यानी चौथी बार भी क्या होगा, इसमें दो जोड़ करके ही अगला मिलेगा। यहाँ पे क्या करेंगे, दो जोड़ेंगे तो अगला मिलेगा, अगला यानी ग्यारह के बाद क्या आएगा, तेरह आएगा। ठीक है, अब अगला ढूंढना भी आसान है भाई, सीधी सी बात है, इसमें दो जोड़ दो बाबू, तो तेरह में दो जोड़ना तुम सभी जानते हो, यानी अगला ये क्या होगा, पंद्रह होगा। इस तरह से अगर हम आपसे पूछें तो आप इसे अनंत तक एक एक बता ले जाओगे, सब बता ले जाओगे ना। अभी समझते चलो, श्रेणी एकदम दिमाग में घुस जाएगी, निकलेगी नहीं है। बहुत आसान है समांतर श्रेणी, यानी यहाँ पर जो कॉमन डिफरेंस है क्या है, दो है। अभी इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा, समझते चलो। इसमें अगर देखो तो कहोगे गुरुजी हमें तो कुछ जुड़ नहीं रहा है, क्योंकि 118 था, 115 हो गया, 112 हो गया, तो कम हो जा रहा है। हाँ ये कम हो जा रहा है। इसमें से तीन घटाने पे ये ऐसा बना है, और फिर इसमें से तीन घटाने पर ये ऐसा बना है, यानी दो बार लगातार अगर मिल गया, हम कह सकते हैं अगली बार भी इसमें से तीन घटाने पर अगला वाला आएगा, यानी 109 होगा। इसमें से तीन घटाने पर अगला वाला आएगा 106 होगा, और इसमें से तीन घटा के तुम अगला बताओ बेटा क्या होगा, जल्दी बताओ।
अब हमें आपको समांतर श्रेणी की परिभाषा नहीं बताना पड़ेगा, नो, समझ गए ना आप? सीढ़ी देख करके, रेल की पटरी देख करके और ये दो तीन एग्जाम्पल देख करके आप समांतर श्रेणी समझ गए। इन्हीं को क्या बोलते हैं? समांतर श्रेणी बोलते हैं। लेकिन चचा अबे रुको, कुछ लोग कहेंगे तो एक श्रेणी बोलत है तो आखिर कौन सी ऐसी मुसीबत है जिसको श्रेणी नहीं बोलते हैं? एक और देखो अभी, जैसे मान लो यहाँ पर 108 है, हाँ, शुभ शुभ 111, 105, 125, 100। यहाँ पर देखो, इनमें अगर मैं कहूँ कि अगला क्या होगा तो बताओ क्या होगा। इनमें थोड़ा दो चार ठीक ज़्यादा इसलिए लिखा हूँ जिससे क्लियर हो। इसमें देखो भैया बाबू ध्यान से देखो तो तीन जोड़ने पे 111 आया है। इसमें अगर देखो भाई साहब बाबू तो सात घटाने पर 105 आया है। फिर यहाँ से देखो अगर तुम तो 20 जोड़ने पर ये आया है। फिर अगर देखो तो यहाँ से क्या है, 25 घटाने पर ये आया है। यहाँ देखो तीन बढ़ रहा है, सात घट रहा है, बीस बढ़ रहा है, पच्चीस घट रहा है। कोई दो नंबर सेम मिला कहीं? नहीं मिला ना। इसमें देखो हर जगह तीन तीन का ही डिफरेंस मिल रहा था बच्चा, ये हर जगह तीन तीन का ही मिल रहा था, यहाँ पे हर जगह दो दो का मिल रहा था, यहाँ पे हर जगह एक एक का मिल रहा था, ये हर जगह एक एक का मिल रहा है, एक एक का मिल रहा है। यानी इसमें कोई प्रकार की सीरीज नहीं बन रही। हम नहीं कह सकते कि यहाँ पे क्या होगा, अपने से जो मर्जी वो लिख लो, लेकिन कोई रूल नहीं बन रहा इसमें, ठीक है। इनमें जो कॉमन डिफरेंस था डी बराबर क्या है, तीन है, लेकिन यहाँ पर डी बराबर क्या है भगवान जाने, कुछ नहीं पता है। तो ये क्या है, ये कोई प्रकार का समांतर श्रेणी नहीं है। बात समझ में आया ना? यानी वो श्रेणी जिसमें जो दो संख्याओं का अंतर होगा वो बराबर होगा, हर जगह बराबर होगा, हर एक स्टेप पर बराबर होगा, वो समांतर श्रेणी होगी, अन्यथा समांतर श्रेणी नहीं होगी। अब इनकी परिभाषा कैसे लिखते हैं वो भी समझ लीजिए। यहाँ पर जो ये कंडीशन आप देखे हो इसके आधार पर आप कह सकते हो, लिख लो जिनको लिखना है, मैं सामने से हट जाता हूँ। एक समांतर श्रेणी संख्याओं की ऐसी सूची है, एक समांतर श्रेणी संख्याओं की एक ऐसी सूची है जिसमें पहले पद को छोड़कर, जिसमें पहले पद को छोड़कर प्रत्येक अगला पद, प्रत्येक अगला पद एक निश्चित संख्या जोड़ने या घटाने पर प्राप्त होता है। एक निश्चित संख्या जोड़ने या घटाने पर प्राप्त होता है। एक बार फिर से सुन लीजिए, समांतर श्रेणी यानी अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन की डेफिनेशन क्या है वो सुन लीजिए हिंदी में। एक समांतर श्रेणी संख्याओं की एक ऐसी सूची होती है, एक समांतर श्रेणी संख्याओं की एक ऐसी सूची होती है जिसमें पहले पद को छोड़कर शेष पद पहले पद में एक निश्चित संख्या जोड़ने या घटाने पर बनता है। ऐसे कुछ मैंने बताया ना, देखो जितने बार मैं बोलूँगा उतनी बार अलग अलग होगा, क्योंकि अगर कोई परिभाषा लिख के रखा है तो मैं बार बार वही बोल दूँ, ठीक है। अगर बना के बोलोगे तो जितनी बार बोलोगे उतनी बार अलग अलग हो जाएगा, ठीक है। बाकी जैसे लिखवाया हूँ इस आधार पर खुद से लिख सकते हो। कहीं समांतर श्रेणी की परिभाषा लिखने को ऐसे तुम्हारे हाई स्कूल की परीक्षा में नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ ये समझना वाला आएगा, ठीक है। समझ गए ना? चलो, समांतर श्रेणी संख्याओं की एक ऐसी सूची है जिसमें पहले पद को छोड़कर प्रत्येक पद एक निश्चित संख्या जोड़ने या घटाने पर प्राप्त होता है। वो कैसे होता है वो मैंने दिखाई दिया तुम्हें। हाँ भाई, सबसे बड़ी बात समझना है। पहले पद को छोड़कर यानी यहाँ पर पाँच जो है ये कहीं से लाया नहीं गया, ये ऑटोमेटिक मिला होना चाहिए नेचुरली। बाकी अगला पद हम निकाल सकते हैं। पाँच में हमने क्या किया, दो जोड़ा सात आ गया, सात में दो जोड़ा नौ आ गया, नौ में दो जोड़ा ग्यारह आ गया, ग्यारह में दो जोड़ा तेरह आ गया। यानी सिर्फ हमें पहला पद मिल जाए तो हम सारणी बना सकते हैं। बात समझ में आया? इसमें पहला पद 118 मिल गया, इसमें तीन घटा लिया 115 आ गया, फिर तीन घटा लिया 112 आ गया, फिर तीन घटा लिया 109 आ गया, फिर तीन घटा लिया 106 आ गया। यानी एक निश्चित संख्या घटाते चले जा रहे हैं। हो गया? तो इसे लिख लीजिए। ये आपका क्या था, समांतर श्रेणी की परिभाषा, ठीक है। इसके बाद प्यारे बच्चों क्या होता है, इसके बाद होता है प्रथम पद। आप लोग हेडिंग डालोगे फर्स्ट पद। प्रथम पद सबसे बड़ा आ, मतलब अभी आगे चल के रोल निभाएगा। और ये सार्वंतर जो डी है ना उसके बारे में भी मैं अभी आपको डिटेल में बताऊंगा। आ, कहीं जाना नहीं है आपको, बिल्कुल प्यार से क्लास को एंड तक देखना है, ठीक है। सब कुछ अच्छा है ना? आगे चला जाए, बढ़ा जाए। चलिए पहला पद लिखिए, प्रथम पद। आ, प्रथम पद, फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म क्या है भाई? किसी समांतर श्रेणी का पहला पद ही उसका प्रथम पद कहलाता है। आप चाहे इसको जैसे बोलो, हाँ, किसी समांतर श्रेणी या फिर ऐसा कह दो, आ, समांतर श्रेणी जहाँ से शुरू होती है।
जहाँ से शुरू होती है वही उसका पहला पद होता है। बस ये सबसे अच्छा है, ठीक है। समांतर श्रेणी की शुरुआत जहाँ से होती है वही उसका पहला पद होता है, बस बस। जैसे एग्जाम्पल के लिए उदाहरण मान लो, उदाहरण जैसे आठ, पंद्रह, बाईस, हाँ, उनतीस। समांतर श्रेणी कहाँ से शुरू हो रही भाई, कहाँ से शुरू हो रही बाबू? आठ से शुरू हो रही। ये क्या है? प्रथम पद। ये क्या है? प्रथम पद। समांतर श्रेणी आठ से शुरू हो रही, आठ क्या है? प्रथम पद है। लिख लीजिए फटाफट, दौड़ के चलते हैं आगे हम लोग। ये सारे जो कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे लिखवाए जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओके। चलिए इसके बाद क्या पढ़ेंगे अब आप लोग? सार्वांतर। अगला हेडिंग डालिए सार्वांतर। ये आप लिख लिए होंगे, नहीं लिखे हैं तो वीडियो को आप रोक करके लिख सकते हैं, ठीक है। अगला हेडिंग सार्वांतर, जिसे कॉमन डिफरेंस बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस, सार्वांतर, कॉमन डिफरेंस, ओके। चलो भाई, सार्वांतर क्या होता है? आ, देखो, किसी भी टॉपिक की परिभाषा उम्मीद करते हैं हाई स्कूल की परीक्षा में जल्दी कभी नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको समझ के चलना है। परिभाषा अगर पूछ भी लेता है, अगर तुमने जो मैंने बताया फार्मूला वो लिख देना ना, कोई एक नंबर नहीं काटेगा। मैथमेटिक्स इसीलिए सबसे अलग है। यहाँ पर तुमको हिंदी वाली कहानी नहीं लिखना है, नहीं, तुम एक सूत्र लिख दोगे उसी में सारी परिभाषा हो गई, कोई परिभाषा नहीं लिखना है। चलो समझो सार्वांतर क्या होता है। यदि किसी समांतर श्रेणी के प्रथम पद, ऐसे लिखो, समझो यहाँ पर बस केवल, यदि किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए वन, यदि किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए वन, द्वितीय पद ए टू, द्वितीय पद ए टू, ये ए टू है चाचा, हाँ, तृतीय पद ए थ्री, तृतीय पद ए थ्री, डॉट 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 यनवा पद ए एन है तो एनवा पद ए एन है, रुको रुको, तथा तथा सर्वांतर डी हो तो सर्वांतर को डी माना गया है, हो तो अब नीचे लिखो, ध्यान से लिखो, A two minus A one equal, देखो यहाँ से मतलब समझना, कहानी समझना पूरी, A three minus A two बराबर A four minus A three, यानी ऐसे चाहे जहाँ तक तुम लिखते चले जाओ, हाँ, बराबर A N minus A N minus one बराबर डी। यही क्या है, सार्वंतर। कुछ समझ में आया आपको कि नहीं? ये क्या है, सार्वांतर है। कुछ बच्चे इसमें भूल जाएंगे कि गुरुजी इतना बड़ा हम लिखेंगे कैसे। अरे चचा कुछ ना लिखो, तुम यही जान लो, तुम इतना भी लिख सकते हो। सार्वांतर के लिए A two minus A one बराबर डी लिख दो, ये भी सही है। A three minus A two बराबर डी लिख दो, इतना भी सही है। हाँ, कुल मिलाकर के ये जान लो, सार्वांतर निकालने के लिए जो भी श्रेणी दी गई होती है उसमें से बीच से श्रेणी के कहीं से जो बड़ा वाला पद है उससे छोटा वाला पद घटा देना, बस वो सार्वांतर हो गया। मतलब समझ रहे हो? या फिर ऐसे जान लो, जैसे कोई प्रकार की श्रेणी अगर आपको दी गई है, जैसे अभी मैं वैसे बताया था तुम्हें ना पीछे, सबसे पहले एग्जाम्पल बताया था, सार्वांतर निकाला था ना ऊपर, हर जगह लिखा था लास्ट में डी बराबर दो, डी बराबर एक, वही सार्वांतर है। तो ये हो गया आपका क्या, सार्वांतर। अभी तो आप चैप्टर के बारे में introduction देख रहे हो। एक इसमें सबसे मुख्य है और भी समांतर श्रेणी का व्यापक रूप। हेडिंग लिखिए, इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, रोक लीजिए वीडियो को, लिख लीजिए, आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट नहीं होगा, जो बच्चे क्लास ज्वाइन कर रहे हैं तो वो बाद में लड़ाई नहीं करेंगे, हाँ, क्योंकि स्क्रीनशॉट की सुविधा इसलिए नहीं दी जाती है कि तुम लोग पढ़ोगे नहीं, नहीं पढ़ोगे मुझे पता है, हाँ, फिर पढ़ते कहाँ हो, फिर तो तुम सोचोगे हम तो स्क्रीनशॉट लेके रखे हैं चचा, काहे पढ़ेंगे, इसलिए हमने वो भी बंद करा है कि तुम पढ़ो ईमानदारी से। चलो आगे बढ़ते हैं, अब समझते चलो। अगला लिखिए, समांतर श्रेणी का व्यापक पद। समांतर श्रेणी का व्यापक, व्यापक पद नहीं, व्यापक रूप होता है, जिसे जनरल फॉर्म बोलते हैं। यानी जैसे द्विघात समीकरण पढ़े हो, A x square plus B x plus C बराबर जीरो होता है। एक प्रकार से इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है श्रेणी का, ये बताना है। जैसे शेर, शेर का स्ट्रक्चर होता है ना, बड़ा खूंखार मुंह होता है, बड़ी सी लंबी सी पूंछ होती है, बड़ा बड़ा पंजा होता है, दांत होता है खाने वाला, हाँ, ये शेर का स्ट्रक्चर है, व्यापक रूप है शेर का, हाँ, जनरल फॉर्म है। इंसान का देखो, सुन लो, इंसान का भी एक जनरल फॉर्म होता है। जैसे मैं इंसान हूँ, हमारा क्या है, एक जनरल फॉर्म है। वो कैसे है कि हमारे सिर पे छोटा छोटा बाल होगा, भाई कोई बड़ा बड़ा रखा है शौकीन अलग बात है। हमारे दो ठी आँख होगी, दो नाक होगी, एक मुंह होगा, हाँ, थूथुन जिसे बोलते हैं, और क्या होगा, हाथ होगा, हाथ में पांच पांच अंगुली होंगी। ये इंसान का क्या है, जनरल फॉर्म है, उसका स्ट्रक्चर है, समझ रहे हो। ऐसा नहीं है कोई इंसान होगा उसके पांच हाथ होगा, फिर तो भगवान आ गए, अलग बात है, हाँ? समझ रहे हो ना। तो वैसे हर चीज़ का मैथ में भी क्या होता है, एक व्यापक रूप होता है, या फिर इसे हिंदी में व्यापक रूप लिखा है, हाँ, जनरल फॉर्म बोलते हैं। अरे थोक रेट जिसे बोलते हैं यार, बस ऐसे समझ लो, तुम कुछ भी समझ लो, केवल समझो बस जो मैं कहना चाहता हूँ। चलो, तो वो क्या है, ए, ए प्लस डी, और अगला क्या होता भैया, ए प्लस टू डी और ए प्लस थ्री डी, यानी अगला एक और भी पद लाना है तो ए प्लस फोर डी और फिर फाइव डी, ऐसे ऐसे ये होता चला जाएगा। ये क्या है, इसका जनरल फॉर्म है या व्यापक रूप है। यानी अगर हमें कोई प्रकार की श्रेणी बनानी है, समांतर श्रेणी, तो हम कोई एक डी का मान मान लें कुछ और ए का मान कुछ मान लें, तो हम श्रेणी तैयार कर सकते हैं। हाँ, अगर ए का मान हम मान लेते हैं वन और डी का मान मान लेते हैं दो, चलो श्रेणी बना के दिखाता हूँ श्रेणी बनती है कि नहीं। ए बराबर वन, डी बराबर दो, चलो एक समांतर श्रेणी बननी चाहिए, पक्का बननी चाहिए। ठीक है भाई, ए की जगह पे वन रखा, यहाँ पर वन माना था, इसका मान मैंने दो माना था तो ये तीन हो गया। ठीक है, इसका मान मैंने वन माना था चाचा, और डी का मान मैंने दो माना था ना, माना था ना, तो डी का मान दो और दो ये चार हो गया, एक ये क्या हो गया पाँच। ठीक है, आ, इसका मान मैंने वन माना था, डी का मान दो माना था, तो तीन दूना छः और एक ये हो गया सात। ये हो गया भाई साहब, ये श्रेणी बन गई बाबू। देखो इसमें दो का अंतर है, ये देखो इसमें दो का अंतर है, ये देखो इसमें दो का अंतर है। बोलो कॉमन डिफरेंस दो दो आ रहा है ना, आ रहा है ना, एक तीन पाँच सात, फिर अगला हम कह सकते हैं नौ होगा, ग्यारह होगा, तेरह होगा। देखो श्रेणी बन गई।
बन गई ना। कुल मिलाकर के इसे ऐसे समझ लो कि समांतर श्रेणी बनाने का ढांचा है ये, समांतर श्रेणी बनाने का ढांचा है या सूत्र है या स्ट्रक्चर है। समझ गए ना। चलिए इसको लिख लीजिए आप ऊपर वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे आपकी परीक्षा में भी ऐसे ही पूछा जा सकता है एक आध नंबर में। समांतर श्रेणी का व्यापक रूप लिखिए या फिर उसका जनरल फॉर्म लिखिए। ये हो गया तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं, लिख लीजिए। स्क्रीन आपके लिए क्लियर है, आपको दिख रही है। आप लोग लिख लिए हो तो मैं इसको मिटा के आगे बढ़ सकता हूँ ना। चलो ठीक है, अगला हेडिंग लिखो आप लोग, परिमिति समांतर श्रेणी या फाइनाइट Arithmetical Progression, जिसे बोलते हैं एक प्रकार से निश्चित, हाँ, लेकिन इसे हिंदी भाषा में भाई परिमित ही बोलेंगे। देखो श्रेणी दो प्रकार की होती है, समांतर श्रेणी दो प्रकार की होती है, एक निश्चित होती है, एक अनिश्चित होती है। हाँ, एक श्रेणी होती है जिसकी लंबाई निश्चित होती है, लेकिन एक समांतर श्रेणी बनती है जिसकी लंबाई अनिश्चित होती है, कोई लिमिट नहीं होती कब खत्म होगी कि नहीं होगी। तो लिखो, अगला हेडिंग लिखो आप लोग, अभी क्वेश्चन करवा रहा हूँ एक्सरसाइज का, पहले लिख लो। परिमित समांतर श्रेणी, हाँ, परिमित समांतर श्रेणी क्या है, फाइनाइट एपी, ठीक है, एपी मीन्स Arithmetical Progression. देखिए बच्चों, जब किसी श्रेणी में पदों की संख्या निश्चित हो, जब किसी समांतर श्रेणी में पदों की संख्या निश्चित हो, फाइनाइट हो कि हाँ कितने पद हैं, दस पद हैं, बीस पद हैं, तो वो परिमिति समांतर श्रेणी या फाइनाइट एपी कहलाती है। जैसे सुन लो एक बार, मैं लिखूंगा नहीं एग्जाम्पल, उदाहरण जैसे, उदाहरण सुन लो। अ, जैसे एक लड़का प्रति माह पचास रुपए की बचत करता है, तो दस महीने के अंत में उसके पास बचत की कुल कितनी राशियां होंगी, बताइए। एक लड़का पचास रुपए हर महीना बचाता है, तो दस महीने बाद उसके पास बचत की कुल कितनी राशियां होंगी? तो भैया पहले महीना वो पचास रुपये बचाएगा, दूसरा महीना सौ रुपये हो जाएगा, तीसरा एक सौ पचास हो जाएगा, चौथा दो सौ हो जाएगा, फिर ढाई सौ हो जाएगा, फिर तीन सौ, हाँ साढ़े तीन सौ, फिर चार सौ, फिर साढ़े चार सौ, फिर पाँच सौ, यानी पाँच सौ के आगे नहीं जाएगा ना उसका। तुम्हें पता है कि नहीं बोलो?
ये यहीं पे ख़त्म हो जाएगा ना। यानी इसमें पदों की संख्या निश्चित है कि भैया पचास पचास रुपये हर महीना बचा रहा है तो वो दस महीना में क्या करेगा, पाँच सौ रुपये बचाएगा। इसमें पदों की संख्या निश्चित है, इसके आगे अब श्रेणी नहीं जाने वाली। यानी ये क्या बन रही, एक समांतर श्रेणी तो बन रही है क्योंकि सबके बीच का डिफरेंस जो है पचास पचास का है, लेकिन ये निश्चित है, मतलब ये अनंत काल तक फैलेगी नहीं, समझ रहे हो। ये हो गया। अगला भी लिख लो फिर अनिश्चित वाला, वो भी देख लो, अनिश्चित कैसे होता है वो भी देख लो भैया, समझ लो बाबू। चलो देखो अनिश्चित काल वाला लिखो। अगला लिखो अपरिमित, अपरिमित समांतर श्रेणी। ऐसी समांतर श्रेणी जिसमें पदों की संख्या अनिश्चित होती है, ऐसी समांतर श्रेणी जिसमें पदों की संख्या अनिश्चित होती है वो अपरिमित समांतर श्रेणी कहलाती है। ये जिसे बोलते हैं क्या इंग्लिश में, रुक जाओ, इनफाइनाइट ना, हाँ, जिसे इनफाइनाइट एपी बोलते हैं, ठीक है। लिख लो बेटा, जो इंग्लिश वाले हैं इंग्लिश वाले लिख लें, इनफाइनाइट एपी अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देख लो, जैसे छोटा सा मैंने लिया ये, भैया ये में कुछ निश्चित नहीं है, तुम इसमें हमेशा साथ साथ जोड़ते जाओ और अगला नंबर पद पाते जाओ, चाहे जब तक पाते जाओ, जिंदगी भर बुढ़ा जाओ तुम, चाहे तुम्हारा खानदान बुढ़ा हो जाए, ये ख़त्म नहीं होने वाला। इसमें पदों की संख्या निश्चित है ही नहीं, इसमें केवल सात सात जोड़कर अगला पद निकाला जा सकता है, और कब तक निकाला जा सकता है इसको ब्रह्मा भी बता के नहीं गए थे, नहीं, चाहे जब तक निकालो। तो ये क्या होती है, अपरिमित समांतर श्रेणी होती है। बात समझ में आया? ये सारा कॉन्सेप्ट है जो अभी तुम देख रहे हो। इसके बाद अब हमें पढ़ना है बेटा चैप्टर आपका 5.1। क्या पढ़ना है? exercise 5.1 पढ़ना है। यानी हमने आपको युद्ध के लिए तैयार कर दिया है। हाँ, आप युद्ध में दाएं दाएं मार कर सकते हो। यानी समांतर श्रेणी का सारा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में मैंने भर दिया है, अब क्वेश्चन तुम उड़ा सकते हो। लेकिन अगर तुम्हें सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पे लाके पटक देता पहली पहली बार, तो तुम क्या करते? तो तुम बकरी जैसे मुंह बना के बयां बयां करते वहीं पे, है ना, समझ रहे हो कि नहीं? तो ये सारी बातें देखिए, आज मैं बहुत ही प्यार से क्लास को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बहुत ही फुर्सत में। हाँ, ये क्लास जो मैं आपको दिखा रहा हूँ लाइव दिख रहा है या रिकॉर्ड हो रहा है मुझे खुद नहीं पता है। हाँ, बस मैं काम कर रहा हूँ, क्योंकि भगवान ने कहा था ना कि बेटा कर्म कर ले, फल की इच्छा ना कर। तो मैं भी कर्म कर रहा हूँ, रिकॉर्ड कर रहे हैं ये हमारे खतरनाक साथी, या लाइव कर रहे हैं मुझे खुद नहीं बताए। बोले हैं कि चलिए आपको एक्टिंग करनी है बस, कैमरे में क्या होगा मैं आपको नहीं बताऊंगा, फिलहाल आप लोग बताना कमेंट करके अगर लाइव देख रहे हो तो। चलिए फिर अगला सेशन में हम आपको 5.1 एक्सरसाइज के क्वेश्चन करवाएंगे। हाँ, जो भी टेंथ के बच्चे हैं और जो सीखने वाले हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट होगा। बहुत बहुत थैंक यू, जय हिंद साथियों। क्लास को शेयर करके जाना। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो, अगर आप एप्लीकेशन में देख रहे हो, आपने कोर्स को ज्वाइन किया है तो और आपसे विनम्र निवेदन है कि इज्जत मिट्टी में ना मिलाना। हाँ, आपने क्लास को ज्वाइन किया बड़ी उम्मीद के साथ किया है ना, आपके दिल में बड़ी उम्मीद होगी, जगी होगी हमें देख करके कि हमें मैथ सीखना है। तो इस उम्मीद को जगा के रखना, नोट्स बनाना, ईमानदारी से पढ़ना सच्चे दिल से, जिससे कि आप सीख सको और अगले चार लोग से भी बता सको कि मैंने PVRstudy से सीखा है, है ना। बेईमानी करोगे भाई, नहीं देखोगे तो नहीं सीख पाओगे। दो घंटे मैंने कहा है देखने के लिए, आप तीन घंटे देखो रोज, कोई लिमिट नहीं, आपको चार घंटे भी देखने को मिलेगा। खूब पढ़ो।